कोरोना का कहर धनबात कतरास के चौधरी परिवार पर तूट पड़ा है बागे बाग पाचवे बेटी के भी मौत राची के रिम्स में हो गई महज 15 दिनों के भीतर चौधरी परिवार के दुनिया उजड़ गई है राची के रिम्स में चौदरी परिवार के छटे सदश्य की मौत कोरोना से हो गई परिवार पर दुखों का पहार तूट पड़ा है धन्बाद कतरास के रानी बजार में चौदरी परिवार रहता है रिम्स में परिवार के छटे सदश्य की मौत हो गई पहले मा की कोरोना संक्रमन से मौत हुई फिर एक एक करके पाचों बेटी को काल के गाल में समा गए मा की कोरोना संक्रमन मिलने के बाद उसके बाद चारों बेटे भी संक्रमन पाई गए थे जबकि एक बेटी की मौट यमें जमशेथपूर में लंग कैंसर के इलाज के दोरान हुई जहारकण में एक परिवार में कोरोना पीडितों की मौत की यह सारवधिक संख्या है महिला के छबेटे थे एक बेटा दिल्ली में रहता है पता चला है कि इस परिवार में दो और सद से कोरोना पॉजिटिव पाई गए हैं जिनका इलाज चल रहा है वो परिवार विवसाई से जुड़ा है और आगे जो भी हो उनके परिवार को भी कुछ गवर्मेंट के तरफ से सही हो हो सगय तो करें स्वास्त के मामले में बता दे कि जुन को अस्पाटाल में इलाज के लिए भरती हुई मा की मौत चार जुलाई को हो गई थी कोरोना से इस परिवार में पहली मौत थी महला की मौत के बाद उसके परिवार के लोगों ने भी सैंपल दे कर जाज कराई करीब 65 साल का बेटा एक नीजी रिसॉर्ट में कौरंटिन था दस दिनों से उसे सांस लेने में दिक्कत थी जुलाई की देर रात तब्यत बिगणने के बाद उनकी मौत हो गई सरसर्ट साल के उसके दूसरे बेटी की मौत कोरोना से जुलाई की देर रात हो गई 12 जुलाई को तीसरी बेटी की मौत राच रिम्स में हो गई महला का चौथा बेटा कोरोना से संक्रमित था चौथे बेटी की मौत 19 जुलाई को रिम्स में हो गई उसे भी सांस लेने में दिक्कत थी वह सेल्स टैक्स अधी वक्ता थी वही लंग कैंसर से जूज रहे महिला के पांचुए बेटी की मौत टीय में जमशितपूर में हो गई कोरोना का ऐसा कहर चौधरी परिवार पर बरसा है कि जो भी ये वाक्य सुनता है गम में डुप जाता है सब्रंग समचार के लिए धनबाद सेया निल पांडिक रपोर्ट